चलिए आज फिर से करते हैं एक ऐसी अमेजिंग प्रोडक्ट का unboxing जिसकी ज़रूरत kitchen में सबको पड़ती ही है, क्योंकि साल में हम एक बार ऐसा कुछ बनाते हैं जिसे हमें साल भर स्टोर करके रखना होता है। तो आज मेरे पास है ग्लास के ये दो जार, जिसके अंदर आप कुछ भी भरोगे, मतलब कि अचार, मुरब्बा कुछ भी भरोगे, वो साल भर ऐसा ही रहेगा, एकदम फ्रेश रहेगा, क्योंकि ये जो जार है वो बढ़िया क्वालिटी के हैं और एकदम एयर टाइट है। तो चलिए आपको मैं इसे अनबॉक्स करके दिखाती हूँ। तो ये लीजिए, मैंने इसे अनबॉक्स कर दिया है। तो आप देख सकते हो कि कितना बढ़िया क्वालिटी का जार है, देखने में बहुत ही ब्यूटीफुल है और एकदम एयर टाइट भी है। तो आप देख सकते हो कि इसका लॉक बहुत ही बढ़िया है और इसके ऊपर ये जो रिंग है उसकी वजह से ये एकदम एयर टाइट रहता है। तो चलिए अब इसे पहले क्लीन कर लेते हैं और उसके बाद इसके अंदर हम भर देंगे जो हमें भरना है। चलिए तब तक बात करते हैं इसकी क्वांटिटी की। तो ये तकरीबन 750 ml का जार है, तो आप इसके अंदर 750 ml तक कुछ भी भर सकते हो। और इसकी प्राइस मैं आपको बाद में बताऊंगी, अभी नहीं बताऊंगी। तो चलिए दोनों को मैंने वॉश कर लिया है अच्छे से डिश वॉशर से। तो वॉश करने के बाद इसे हमें अच्छे से क्लीन कर लेना है और इसे वॉश करने में थोड़ा सा ध्यान रखना होगा, क्योंकि इसका जो लीड है वो झाड़ से अटैच है, तो फूट ना जाए उसका थोड़ा सा हम ध्यान रखेंगे। तो एकदम केयरफुली इसे हम वॉश कर लेंगे। तो चलिए अब एकदम क्लीन कपड़े से इसे पोंछ लेते हैं। इसकी रिंग वगैरह इजीली निकल जाती है। तो इस तरह रिंग निकाल के भी हमें रिंग को भी अच्छे से पोंछ लेना है, क्योंकि रिंग के अंदर भी मॉइस्चर होगा तो अचार या मुरब्बा बिगड़ सकता है। तो चलिए दोनों को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है, क्लीन कर लिया है, मतलब कि पोंछ लिया है। और अब इसे मैंने धूप में सुखाने के लिए रख दिया है। धूप में हम आधे घंटे के लिए इसे रख देंगे और आधे घंटे के बाद जार एकदम ठंडा हो जाए उसके बाद हम इसके अंदर कुछ भरेंगे।
तो चलिए
जार अब एकदम ठंडा हो चुका है और अब इसके अंदर भर लेते हैं अचार, क्योंकि अभी मैंने खट्टा अचार बनाया था तो मैंने इसके अंदर अचार भर लिया है। चलिए अब बात करते हैं इसकी प्राइस की। तो ये दो का सेट मैंने लिया है। दो का सेट मुझे तकरीबन सेवन फोर्टी नाइन में पड़ा है। आप सिंगल पीस भी ले सकते हो, सिंगल भी आपको इजीली मिल जाएगा। अगर आपको ये प्रोडक्ट चाहिए तो लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप इसे इजीली परचेज कर सकते हो।
वहां से आप।
तो आपको आज की ये प्रोडक्ट कैसी लगी प्लीज कमेंट करके जरूर बताना। चलिए मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्णा।